तो कहानी की शुरुआत होती है और हमें एक शख्स को दिखाया जाता है जो अपने ही हाथों अपनी जान ले लेता है, यानी खुदकुशी कर लेता है, और इस व्यक्ति का नाम जो होता है। अब ये सीन यहीं से कट होता है, जिसके बाद हमें एक बच्चे को दिखाया जाता है जिसे हम जो के नाम से जान पाते हैं, यानी ये वही बच्चा है जो बड़ा होकर आत्महत्या करने वाला है। और यहाँ पर हम प्रेजेंट में जो को देखते हैं जिसे अपने बचपन की यादें हमेशा याद आती रहती हैं और इसी वजह से वो हर रात को अपने आप को अलग अलग तरीकों से जान लेने की कोशिश करता है, यानी खुद को मारने की कोशिश करता है। असल में हम जान पाते हैं कि जो के पिता बचपन में जो और उसकी मोम पर बहुत ही ज्यादा अत्याचार करते थे, जिसकी वजह से जो ने बचपन से बहुत ज्यादा दर्द सहे हैं। इसके अलावा वो मिलिट्री में भी होता है, तो इसके अलावा जो के साथ उसकी मिलिट्री टाइम की भी बहुत सारी बुरी यादें उसे सताती रहती हैं, इसीलिए जो हर रात को खुद को मारने की कोशिश करता है। इसके साथ हम देखते हैं कि इसकी बूढ़ी माँ भी रहती है जिसकी ये बहुत ही ज्यादा देखभाल करता है और अपनी माँ से ये काफी ज्यादा क्लोज होता है। ये असल में ह्यूमन ट्रैफिकिंग में फंसी हुई लड़कियों को बचाने का भी काम करता है, जिसके लिए इसे हायर भी किया जाता है। अब इसी वजह से हम देखते हैं कि जब ये एक दिन अपने घर पर आता है तब उसे वहां पर एक बच्चा घूर रहा होता है जिसका नाम मोइसिस होता है और ये एंजल नाम के एक आदमी का बेटा होता है। असल में हम एंजल को जान पाते हैं जो एक मिडल मैन होता है, जो कि जो के पास फंसी हुई लड़कियों का काम लेकर आता है। जिसके बाद वो जब एंजल के पास पहुंचता है तब उससे पूछता है कि क्या तुम्हारे बेटे मोसेस ने मुझे देख लिया है, जिस पर एंजल वहां पर ना कह देता है। लेकिन यहाँ पर जो समझ जाता है कि एंजल उससे झूठ बोल रहा है, इसी वजह से वो जॉन मैकलेडी के पास जाता है। हम जान पाते हैं कि जॉन मैकलेडी उसका बॉस होता है। तब जो यहाँ पर बताता है कि एंजल के बेटे मोसेस ने मुझे नोटिस कर लिया है, इसीलिए हमें अब एंजल के साथ काम करना बंद कर देना होगा, क्योंकि जो ये नहीं चाहता कि मोसेस और एंजल के जरिए कोई उसके घर तक भी पहुंच जाए, क्योंकि वो अपनी माँ से बहुत ज्यादा प्यार करता है और वो नहीं चाहता कि उसकी वजह से उसकी मॉम को किसी तरह की कोई तकलीफ हो। यहाँ पर जॉन जो को एक केस के बारे में बताता है जिसमें एक बहुत बड़े पॉलिटिशियन की बेटी को बचाना था, क्योंकि उसकी बेटी को ह्यूमन ट्रैफिकिंग वालों ने किडनैप कर रखा था। और यहाँ पर वो भी बताता है कि अल्बर्ट को एक मैसेज मिला है जिसमें उस लड़की को जहाँ पर रखा गया है उसका पता है। अब इसके बाद जॉन यहाँ से अल्बर्ट मोटो के पास पहुंचता है, जहाँ पर अल्बर्ट अपनी बेटी मीना के बारे में बताता है कि उसकी बेटी को एक सेक्स रैकेट चलाने वाले ह्यूमन ट्रैफिकर ने पकड़ रखा है। और यहाँ पर वो जो को अपनी बेटी की तस्वीर भी देता है और यहाँ पर वो जो को ये भी बताता है कि उन्हें अच्छी तरीके से सबक भी सिखाना है, जिसके बाद जो उसे ठीक है बोलकर वहां से चला जाता है और जो उसे एक पता देते हुए कहता है कि तुम ठीक यहाँ तीन बजे पहुंच जाना। अब इसके बाद हम देखते हैं कि जो एक शॉप पर जाकर बहुत सारे अपने सेफ्टी के लिए सामान खरीदता है ताकि वो नीना को बचा सके। अब इसके बाद देखते हैं कि जो सीधा उस जगह पर पहुंचता है जहां का उसे एड्रेस दिया गया था, यानी जहां पर नीना कैद थी। और यहाँ पहुंचने के बाद जो वहाँ के सारे गार्ड्स को मारते हुए नीना को बचा ही लेता है। यहाँ पर नीना को भी देखने के बाद हमें ऐसा लगता है कि शायद ये भी एक साइको टाइप की है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। असल में नीना के साथ भी बचपन से बहुत ज्यादा घटनाएं घटी हैं, जिसकी वजह से यह काफी ज्यादा डिप्रेशन में रहती है। जिसके बाद नीना को लेकर जो एक होटल रूम में पहुंचता है, जहां पर उसने एल्बर्ट को अपने एड्रेस में बुलाया था। तभी अचानक से टीवी पर एल्बर्ट के सुसाइड की खबर दिखाई जाती है और तब तक अचानक से उसके गेट पर पुलिस भी पहुंच जाती है, जो कि नीना को वहां से अपने साथ लेकर जाती है। और यहाँ पर एक पुलिस ऑफिसर जो को मारने की भी कोशिश करता है, लेकिन जो उसे मार देता है। यहाँ पर जो को ये बात अच्छे से समझ में आ जाती है कि ये सब कुछ न्यूयॉर्क के गवर्नर का किया धरा है, जो कि जॉन मैकलेन ने इसे पहले ही बता दिया था कि इसके पीछे गवर्नर का हाथ हो सकता है। अब यहाँ से निकलकर जो सीधा जॉन मैकलेरी को फोन करता है, और बहुत बार फ़ोन उसे लगाने का ट्राई करता है, लेकिन फ़ोन लगता नहीं। इधर गवर्नर के लोग मोसिस और उसके बच्चे को भी मार देते हैं, जिसके बाद अब जो जॉन मकलेरी के ऑफ़िस में पहुँचता है, जहाँ पर वो देखता है कि जॉन मरा हुआ है। अब इतनी सारी घटना एक साथ देखने के बाद जो काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है और वो एक बार फिर से अपने बचपन की यादों में खो जाता है, जहाँ पर जो के पिता उसकी मॉम को हथौड़े से मार रहे होते हैं, जिसके बाद हम देखते हैं कि जो अब आखिरकार अपने घर में आ जाता है और सीधा अपनी माँ के कमरे में जाता है, जहाँ पर वो देखता है कि उसकी माँ की भी गवर्नर विलियम्स के लोगों ने हत्या कर दी है। अब अपनी माँ की इतनी बुरी मौत देखने के बाद जो एकदम सदमे में चला जाता है, क्योंकि जो अपनी माँ से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था। तभी वहीं पर वो देखता है कि नीचे दो एजेंट्स जो का इंतज़ार कर रहे होते हैं, जिसके बाद फ़ौरन जो उनमें से एक एजेंट को मार देता है और दूसरे को बुरी तरीके से जख्मी कर देता है, जिसके बाद अब जो जख्मी एजेंट से पूछता है कि आखिर नीना कहाँ पर है, तब वो एजेंट बताता है कि ये सारी बातें गवर्नर विलियम को पता है, क्योंकि वो नहीं चाहता कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग के बारे में किसी को पता चले। और असल में नीना को गवर्नर ने इसलिए उठाया है क्योंकि वो उसे काफ़ी पसंद करते हैं और इसीलिए वो उसे अपने साथ लेकर गए हैं, जिसके बाद अब जो उसी एजेंट के साथ ज़मीन पर लेटकर गाना गाने लगता है। असल में जो की मेंटल कंडीशन बिल्कुल भी ठीक नहीं होती है, क्योंकि इसने अपनी ज़िंदगी में बहुत ही दर्द झेले हैं। या इस कहानी के बीच बीच में हमें कहीं ना कहीं जो की यादों को भी दिखाया जाता है जो बहुत ही दर्दनाक गुजरी थी, और अब तो उसकी मॉम की मृत्यु भी हो चुकी है, जिसकी वजह से जो बुरी तरीके से टूट चुका है। अब सुबह होने के बाद जो अपनी मॉम की डेड बॉडी को एक तालाब के पास लेकर पहुँचता है और वहाँ पर पड़े कुछ पत्थरों को अपनी जेब में रख लेता है, जिसके बाद जो अब अपनी मॉम के साथ उसी तालाब में डुबकी लगा देता है, क्योंकि अब तो जो बिल्कुल भी नहीं जीना चाहता। अब जिस वक्त वो तालाब में मरने वाला होता है, उसी वक्त उसे नीना की आवाज़ आने लगती है और उसकी शक्ल दिखाई देने लगती है, जिसके बाद वो अपनी पॉकेट से पत्थरों को बाहर फेंक देता है और तालाब से बाहर निकल आता है। अब इसके बाद वो गवर्नर विलियम के ऑफ़िस के बाहर पहुँचता है। तभी उसे बीच रास्ते में ही जो को कुछ विजन्स आते हैं, जो कि हमें ये समझाते हैं कि नीना आखिर क्यों इतनी परेशान रहती है। यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि नीना के फादर भी नीना के साथ ज़बरदस्ती इंटीमेट होते थे। इसी वजह से अपने पिता के मरने के बाद नीना थोड़ी भी दुखी नहीं हुई थी और नीना की मेंटल कंडीशन भी इसी वजह से ठीक नहीं थी। अब इसके बाद हम देखते हैं जो गवर्नर विलियम्स का पीछा करने लगता है और इस तरह से वो गवर्नर के घर तक पहुँच जाता है। तब वहाँ पहुंचकर वो देखता है कि विलियम्स का गला कटा हुआ है और वो ज़मीन पर मारा पड़ा हुआ है। अब यहाँ पर इस हाल में देखने के बाद जो उसे देखकर हल्का सा मुस्कुराता है और वहाँ पर रोते हुए बैठकर अचानक से अपने कपड़े खोलने लगता है। अब यहाँ बैठकर जो अपनी कुछ पुरानी यादें याद करने लगता है, किस तरह से उसके पिता उसकी मोम को मारा करते थे और वो देखता रह जाता था क्योंकि वो बहुत कमज़ोर था और आज भी वो खुद को बहुत ही कमज़ोर पा रहा है। अब कैसे भी संभल कर जो वहाँ पर खड़ा होता और घर के चारों तरफ़ देखने लगता है, तभी उसे एक कोने में नीना नज़र आती है। यहाँ नीना एक डाइनिंग टेबल पर बैठकर नाश्ता कर रही होती है और उसके प्लेट में एक खून से सना हुआ अस्तुरा रखा था। और इस बात से हम जान पाते हैं कि नीना ने ही गवर्नर को मारा है, जिसके बाद अब जो नीना को वहाँ से लेकर एक रेस्टोरेंट में आता है, जहाँ पर नीना जो से पूछते कि आखिर हम कहाँ जा रहे हैं। तब यहाँ पर जो नीना को बताता है कि अब हम आज़ाद हैं और जहाँ चाहे जा सकते हैं, जिसके बाद नीना यहाँ से उठकर बाथरूम चली जाती है और इसी बीच जो को फिर से एक विजन आता है, जिसमें उसने खुद को गोली मार ली है और इस तरह से उसकी मौत हो जाती है। तब तक नीना वहाँ पर उसे उठाकर कहती है कि यह बहुत ही खूबसूरत दिन है और जो भी उसकी हाँ में हाँ मिलाता है। और इस तरह से ये दोनों अब समझ जाते हैं कि इनके साथ सब कुछ अच्छा होने वाला है। और इस तरह से ये दोनों पहली बार अपनी लाइफ में एक दूसरे के साथ मुस्कुराते हैं और इसी को दिखाते हुए इस कहानी का यहीं पर एंड हो जाता है।